अबी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंती सब्सक्राइब कीजे और साथ में और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी तबा जीजे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचे दोस्तों मारती सुजुकी एक मिड्साइज अशुवी विटारा के नाम से लाँच कने वाली है इंडिया में बहुत ही जल्दी जो कि मारती सुजुकी की ही कॉमपेक्ट अशुवी विटारा ब्रेजा से उपर पोईशन करेगी और इस मिड्साइज अशुवी विटारा की कमिंग मिट साइज SUV वी विटारा की अगर हम इंडिया में लॉंच की बात करें तो फैस्टिप सी जन 2020 में यह लॉंच होने वाली है दोस्तों और अगर हम इसके एक्सपेक्टेड प्राइस रेंज की बात करें तो 10-14 लैक एक्शो रूम दिल्ली रहने वाली है फ्रन प्रोफाइल में वाले हैं LED डेिटायम रनिंग लाइट प्रजेक्टर है लम प्रोजेक्टर अफावलां और इसके लावा फ्रन प्रोफाइल में आपको मिलने वाले हैं बात सांद में और सब्सक्रेंग है 8, 16, 10 mm, round clearance, 180 mm, and boot space दिया गया है, 375 liters, और इसके SUV stance को बढ़ाने के लिए इसमें दिया गया है, बहुत ही सांदार silver color के roof rails, interior के अगर हम बात करें तो बहुत ही सांदार interior आपको provide किया गया है, और इसमें steering wheel के अगर हम बात करें तो tiltable telescopic 3 spoke steering wheel provide किया गया है, जिसके left side audio mounted control, right side cruise control दिया गया है, instrument cluster के अगर हम बात करें तो कुछ इस तरह का interface रहने वाला है, दोस्तों, right side, speedometer, left side, arpometer, beach में मिलने वाली है, digital, MID, जिसमें आपको सारी information, drive assist related, digital information मिल जाती है, दोस्तों, और यहाँ पे infotainment system आपको दिया गया है, 8 इंच का touch screen infotainment system जो कि support करने वाला है, android auto, apple car play, bluetooth connectivity, navigation, radio FM, aux and USB को, infotainment system के चारों उड़ दिया गया है, piano, black finish, touch और dashboard याउट के अगर हम बात करें तो यहाँ पे carbon fiber, touch यहाँ पे दिया गया है, जिससे इसका interior काफी enhance हो जाते है, दोस्तों, जहां तक leg room और head room की बात करें तो कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाली है, दोस्तों, सभी seats में height accessible address और back seats में आपको मिलने वाले हैं, armrest with two cup holder और rear seats में आपको मिलने वाले हैं, rear AC winds, जहां तक engine की बात करें तो इसमें आपको मिलने वाली है, दोस्तों, PS6 compliant 1.6 liter 4 cylinder naturally aspirated petrol engine, power specification की अगर हम बात करें तो 118 BSP की power and 156 Nm का peak torque generate करता है, और वहीं इसमें मिलने वाले हैं, दोस्तों, PS6 compliant 1.6 liter 4 cylinder turbo charge diesel engine, power specification की अगर हम बात करें तो 118 BSP की power and 320 Nm का peak torque generate करता है, दोनों ही engine में आपको मिलने वाले हैं, 5 speed manual and 6 speed automatic transmission, और इसके अलबा इस mid-size SUV में आपको मिलने वाली हैं, दोस्तों, बहुत ही सांदार electric sunroof और dual tone का भी option आपको इसमें मिलने वाली है, top invariant में, जहां तक safety features की बात करें तो इस mid-size SUV में आपको मिलने वाली है, 6 airbag, ABS with EBD with brake assist, electronic stability program with hill hold assistance, reverse parking, sensors, reverse parking, camera, seat bed reminder, driver side and co-passenger side, keyless entry, push start stop button, rain sensing wiper, auto dimming, IRBM, isofix child seat, anchorage, height adjustable driver seat bends, engine immobilizer, front impact beam, side impact beam, anti-tap device, speed alert system, जैसे premium safety features मिलने वाले हैं, और इस mid-size SUV में आपको मिलने वाले हैं, बहुत ही सांदा diamond cut alloy with 17 inch के, ये थी दोस्तों latest update मारोती सुजू की के upcoming mid-size SUV विटारा के बारे में information आपको कैसे लेगी, नीचे comment section में जुरू बताएगा दोस्तों, और एक like तो बनता है दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलते एक नई वीडियो पे तब तक के लिए, thank you, धन्यवाद,